दोस्तों ये देखे ये छोटी सिलाई मशीन है कितनी पुरानी होशुक थिये ये देखो ये बिल्गुल इसमे नीचे भी कुछ निया और जो है ये जंग लगा हुआ है एक-एक चीज बहे ये विल्गुल जाम हो रही है ये देखो पुर्जे भी बिल्गुल इसके खराब हो गया और यह देखो पैरवेर सब खराब हो चुके हैं बिल्कुल इसमें जंग लगा हुआ है दूरी मिट्टी परी हुई है पटरी वटरी सब खराब है इसके देखो दोस्ते यह देखो बिल्कुल ऐसी भी चीज़ नहीं है जो खुलके यह किसी काम में आ जाए जो है ना इसक सबने के बिल्कुल मरम्मत करनी पड़ेगी बिल्कुल संब सबने के बादने और यही फूर्जे लगाते यह भी अक्षे साफ हो जाएंगा देखो सब समान और अद्द समान और निकला वा है ये देखो कितना ख़ाब समान हो रहा है बिल्गुल जंग लगा हुआ है एक एक चीज बे ये देखो बिल्गुल जंग लगा है जो नहीं पूरानी मसीन का चाही करगे ठीक है दोस्तों मैं इसको जो है न अगली वीडियो में आपको खोल के दिखाऊंगा और फिर इसको पैंट करके और नई बना के दिखाऊंगा विलबुक कैसे क्या नम एक पूर्जा लगाते हैं पूरानी मशीन का सही करके ठीक है जो भी पूर्जा इसमें क्या नम चलने वा पैंट हो जाएगा इस मशीन का पैंट करके दिखाते हैं आपको और पूर्जा लगाना बताऊंगा ताकि आप है न अपनी पूरानी मशीन को बिलबुल अच्छे से ठीक कर से गए ठीक है दोस्तों तो दोस्तों अगर आख चैनल पर पहली पर आएं तो चैनलों को सब्सक् झाल